Good morning, today we discuss before and after, you know before number and after number, this is suppose, मेर पास number है 347, इसका before कितना होगा? 347, 347 का before क्या होगा? 346, and after, after मतलब बात का नमबर है, 347 के बात का नमबर क्या हो जाएगा, 348 अब next है कुमारे पास नमबर 652, अब 652 का पहला वाला नमबर क्या होगा, 651 और after क्या हो जाएगा, 653, next है 735, इसके before का क्या हो जाएगा, 734 and 736 next है 998, 998 का before नमबर 997 and after नमबर 999 next है 666, 666 का before क्या हो जाएगा, 665 and after 667 next 900, अब 900 से पहले वाला नमबर क्या हो जाएगा, 899 1 minus कर दो तो 899 है आएगा, अब इसमें एक अगर प्लस हमने कर दिया, after का मतलब क्या होता है, एक जुड़ जाना, before का मतलब होता है, minus हो जाना, अगर हम इसमें एक प्लस कर देंगे, तो 900 में आपन, 1 को प्लस कर दिया, तो 900, 1, इसका after नमबर क्या हो गया, 900 का 900, 1 कर दो कर दो 9, 1 इसका है, मतलब क्या है, तो 100, 1 जाना, अगर हम आवा यूश्य कर दो,